Very good morning to all my dear students. देखिए, बहुत सारे बच्चों का फ़ोन आ रहा था, एसएमएस आ रहा था कि sir term two NEET IIT के लिए ये वाली चीज़ सिखा दी है, ट्रेंड्स इन डी ब्लॉक होता ही नहीं है। चलिए, दो काम हैं हमारे पास। पहला काम हम रट्टा मारेंगे और दूसरा काम हम समझेंगे। दोनों ही काम, दोनों का कॉम्बो पैक डेफिनेटली आपको रेस में विनर बनाएगा। एक्स एक्सिस पे एटॉमिक नंबर दिया है और वाई एक्सिस पे मेल्टिंग पॉइंट दिया है ten raise power three kelvin में। अब देखिए, अब इस ग्राफ को देखने से पहले आपको three D, four D, five D series पता होना चाहिए कि कहाँ पर कौन लाई करता है और उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है। हम सब बचपन से देखते हैं कि क्रोमियम हमारा सिक्स ग्रुप में लाई करता है, स्कैंडियम, टिटेनियम, वैनेडियम, क्रोमियम, और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक्सेप्शनल होता है। होना क्या चाहिए था? अच्छा, हाँ, आप कहेंगे सर पहले तो आप रटाने वाले थे, आप तो समझाने लगे। यस, पहले रटा देता हूँ फिर समझाऊंगा। देखिए, क्रोमियम थ्री डी में लाई कर रहा है, molybdenum four D and tungsten five D, यानी कि orange line three D, then purple four D, then green five D. पहाड़ी की ऊंचाई देखिए, तीन पहाड़ बने हुए हैं, three D, four D, five D. सबसे ऊंचा पहाड़ कहाँ? टंगस्टन वाली सीरीज, टंग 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 टंगस्टन, टंग हमारी टंग, हमारी जीभ बहुत क्या बहुत शानदार होती है हमारी टंग। अगर टंग का मेल्टिंग पॉइंट कम रहा होता, रट्टा मरवा रहा हूँ अभी समझाऊंगा, ठीक है। टंग का हमारे मेल्टिंग पॉइंट अगर बहुत कम रहा होता तो हम थोड़ा भी गर्म चीज़ खाते पीते, चाय, कॉफ़ी, पकौड़ी, चाट, कितनी जीभ चटोरी होती है। अगर मेल्टिंग पॉइंट कम होता तो हमारी टंग तो मेल्ट कर जाती है और हम तो धराशायी हो जाते। तो रट्टा कैसा लगा भाई? हमारी टंग का मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा होता है, तो टंगस्टन, टंग का मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा होता है। इसको दूसरी तरह से भी रख सकते हैं कि आप बल्ब में टंगस्टन लगा हुआ होता था और टंगस्टन बल्ब में जो लगा था, था वायर, वो देखो ऐसे डब्लू सा बना होता था। अगर आप बल्ब को कभी देखेंगे तो ऐसे डब्लू सा घुमा घुमा टंगस्टन लगा होता है। तो एक बात समझ में आ गई कि तीनों पहाड़ी में सबसे ऊपर टंगस्टन है और तीनों पहाड़ी के जितना भी डी ब्लॉक है सबसे ऊपर टॉप हाइट पे टंगस्टन है। और वैसे भी हमारी बॉडी में सबसे ऊंचाई टंग की ही होती है। हम देखिए बॉडी में क्या खाना क्या पीना है, चटोरे बहुत होते हैं, तो टंग सर आ गया। तो देखिए क्रोमियम मोलिब्डेनम टंगस्टन, करोड़ मोल वाली टंग, करोड़ मोल वाली टंग, करोड़ मोल वाली टंग होती है कि जीभ से हम जो बोलते हैं वो शब्द बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट कौन है? करोड़ मोल वाली टंग, क्रोमियम मोलिब्डेनम टंगस्टन। तो अब इसको मैंने रटाया है, इसका रीज़न भी बता दूं।
क्रोमियम का electronic configuration four S one three D five होता है, यानी कि टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने अनपेयर्ड हुए, 6 इलेक्ट्रॉन्स। ये सारे इलेक्ट्रॉन मेटेलिक बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। जितने ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे उतना ज़्यादा डीलोकलाइजेशन, घुमा फिरी होगी, चहल पहल होगी। जितना चहल पहल करेंगे, इधर उधर घूमेंगे, दूसरे मेटल के न्यूक्लियस उनको अट्रैक्ट करेंगे। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? इसीलिए पेरेंट्स कहते हैं भैया घुमा फिरी बंद करो, नहीं तो कहीं कोई अट्रैक्ट करने लगेगा। तो इनके पास सबसे ज़्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं एस एंड डी में, डी फाइव एस वन यानी कि 6 इलेक्ट्रॉन्स। तो सबसे ज़्यादा दूसरे न्यूक्लियस का, आ, प्रोटॉन इन इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करता है और ये इनका न्यूक्लियस दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, क्योंकि सेम सेम तो हैं। तो बस मेटालिक बॉन्डिंग सबसे स्ट्रॉन्ग, बस फिर क्या सबसे ज़्यादा MELTING पॉइंट। और जैसे जैसा आप नीचे जाएंगे क्रोमियम मोलिब्डेनम टंगस्टन, आप जानते हैं कि एटॉमिक साइज बढ़ना तो चाहिए था, लेकिन इनमें कंपेरेटिवली थोड़ा कम बढ़ता है। अभी एटॉमिक साइज पे भी आऊँगा, लेकिन यस हम जानते हैं नीचे जाने पे इनका मेटालिक बॉन्डिंग स्ट्रांग होता जाएगा। अब आप कहेंगे सर ठीक इसके बगल में manganese and titanium and rhenium, इनमें डिप क्यों है? तो पहले सुनो, पहाड़ी पे घाटी होती है। पहाड़ी पे जब घाटी होती है, आप जाइए नैनीताल जाइए, भीमताल जाइए, नौकुचिया ताल जाइए, जहाँ जाइए वैली, तो भैया डिप आ गया है, मैंगनीज एंड टिक्टेनियम घाटी में गिर पड़े हैं। तो भैया मन जब टकराएंगे, देखिए करोड़ मोल वाली टंग थी, करोड़ मोल वाला उसकी टंग बहुत ज़बरदस्त था, और मन जब टकराते हैं तो फिर इंसान वीक हो जाता है। मन टकराते हैं, ये रटा रहा हूँ मैं, मन टकराए तो डिप आ गया, घाटी में गिर गए, और मन टकराए तो MELTING पॉइंट घटाए, मन टकराए तो MELTING पॉइंट घटाए, और करोड़ मोल वाली टंग MELTING पॉइंट बढ़ाए। अरे करोड़ मोल वाली टंग MELTING पॉइंट बढ़ाए, मन जब टकराए तो MELTING पॉइंट घटाए। Now see manganese titanium rhenium में भी डी फाइव आता है, लेकिन आप जानते हैं इनके four S two electronic repulsion show करते हैं, तो जितना बढ़ना चाहिए था उतना नहीं बढ़ता, जबकि घट जाता है, क्योंकि डीलोकलाइजेशन कम हो जाता है, तो दूसरे के न्यूक्लियस इनको उतना इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट नहीं कर पाते हैं। तो मैंगनीज टिटेनियम रीनियम में भी डी फाइव आता है। यहाँ पे we must note my lord, the point should be noted, point to point should be noted my lord कि मैंगनीज टिटेनियम में धोखा मत खा जाना, ये क्वेश्चन बहुत आएगा। पहले तो क्रोमियम मोलिब्डेनम टंगस्टन का MELTING पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन मैंगनीज टिटेनियम रीनियम घाटी में गिर गए हैं, पीक से नीचे आया है ग्राफ, और फिर, फिर रूठा ओसामा ऊपर चला गया, फिर रूठा ओसामा MELTING पॉइंट बढ़ गया।
बढ़ गया तो देखिए कंपैरेटिवली बढ़ा है, उतना नहीं बढ़ा जितना क्रोमियम मोलिब्डेनम टंगस्टन। अब देखिए आपको दिखा भी दूं मैं, लेकिन हाँ आगे मैं बढ़ूं उससे पहले बता दूं, सोना चांदी कॉपर ये देखो नीचे गिरे पड़े हैं। अगर इनका MELTING POINT बहुत ज़्यादा होता तो ऑर्नामेंट्स नहीं बन पाते। तो आपके घर में अगर सोना चांदी आपके पास है तो उनको ज़्यादा हीट मत देना, नहीं तो मेल्ट कर जाएंगे। ओके, तो इसीलिए ऑर्नामेंट्स बनाने में काम आते हैं। लेकिन इनके जिंक कैडमियम मरकरी जान कद्दू हो गई, वो तो नज़र नहीं आ रहे हैं भाई। जिंक कैडमियम और मरकरी को देख लो, ये एक्सेप्शंस हैं ट्रांजिशन मेटल्स के, क्योंकि इतने सॉफ्ट हैं कि इन्हें चाकू से काटा जा सकता है। जान तो होती ही सॉफ्ट है और कद्दू भी सॉफ्ट होता है, और मरकरी तो आप जानते हैं लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे, वो तो कटा कटाया होता है, आप क्या काटोगे। तो जिंक कैडमियम मरकरी जान और कद्दू बहुत सॉफ्ट हैं। खैर अब बात ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि n minus one d in addition to the N S electron in the interatomic metallic bonding in any row melting point of these metals rise to a maximum at D5 except, except for anomalous value of manganese and titanium and fall regularly as the atomic number increases. Oh my God, ये बात मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। और जैसे ही आप MELTING POINT कर लेते हैं बच्चा लोग, याद रखिए इसने लिखा है एक्सेप्ट, एक्सेप्ट मैग्नीज टेक्टेनियम, क्योंकि रेनियम तब भी हैंडसम अमाउंट में उतने डिप पर नहीं था। दो घाटियां हैं मैग्नीज और टिक्टेनियम की, रेनियम की उतनी नीचे घाटी नहीं है, वो भी नीचे बट उतना नहीं है। अब आपको जैसे ही मेटलिक बॉन्डिंग आई, आपको मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट आया, वैसे ही आपको एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन भी आ जाएगा। देखिए सेम पहाड़ियाँ सेम घाटियाँ यहाँ पर भी हैं, देख रहे हैं आप, बिल्कुल वही वी बना हुआ है, V for victory, V for Vedantu. देखिए वी बनाइए, तीन वी बनाइए और बस मज़े उठाइए। V for Vedantu, V for victory. यहाँ पर भी देखिए वी बन रहा है, और वी कैसे बन रहा है, वी बनाते समय ये देख लीजिए, कर मन फे, कर मन फे, मो टकरू, मोह टकरू, मोटा टकरा गया, मो टकरू, और कर मन फे, कर मन फे मो टकरू, मोटा टकरू, मोटा टकरा गया, कर मन फे, ठीक है। और सेम यहाँ पे बन रहा है, देखिए आपको याद हो गया होगा, C R M N F P, crore रुपए वाला मैन फेकू है, होता ही है, करोड़ों रुपए वाला मन या मैन फेकू हो जाता है और फिर मोटकरू हो जाता है, ठीक है। एनीवेज, तो ये था एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन का सेम ग्राफ, लगभग वही है, और ये था आपका MELTING POINT का, और मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट लगभग उसी ऑर्डर में आएंगे। आपको कैसा ये वीडियो लगा, फ्रेंड्स कैसे लगे, अगर अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएँ। मैं बाकी भी डी ब्लॉक के ट्रेंड्स ऐसे ही आपको बताता रहूँगा, समझाता भी रहूँगा, रटाता भी रहूँगा। बस आपने बताना ये है कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, जिससे कि एनर्जी मिले, क्योंकि आपके कमेंट्स ही मुझे वीडियो बनाने पे मजबूर करेंगे, नहीं तो फिर किसके लिए। आपको अच्छा लगेगा तो आपके लिए, राइट? नहीं अच्छा लगेगा तो फिर कोई बात नहीं। तो वी समझ गए आप, वी वी कैसे बनाना है? करोड़ों मैं करोड़ों रुपए वाला मैन फेकू, फेकू होता है, बहुत फ्लाउंटिंग होता है। और मोटकरू, मोटकरू, मोटकरू या मोहब्बत तकरू, मोहब्बत तकरू, ठीक है। Okay, all the best.